नमस्कार, आप देख रहे हैं ATN LIVE और मैं हूं चंदन। Siwan के राजनीति पर बात करने के लिए हमारे साथ अभी मौजूद हैं राजद के पूर्व प्रखंड अध्यक्ष परवेज जी। और परवेज जी से हम जानना चाहेंगे कि परवेज जी ये बताइए कि अभी Siwan के राजनीतिक हालात क्या कुछ है।
पहले तो मैं आपके चैनल को और आपके दर्शकों को मैं प्रणाम सलाम आदाब करता हूँ। और रहा बात Siwan के हालात के बारे में, तो अभी जो चुनाव लड़ने वाले लोग हैं, माननीय हिना साहब चाहे और दलें को जो लोग हैं, हम लोग हिना साहब में आस्था रखते हैं। तो हमारी मैडम अभी साइलेंट है, लेकिन जो ही वो ऐलान करेगी हम उनके लिए और उनके चुनाव के लिए हम लोग पूर्ण रूप से तैयारी में लग जाएंगे। और अपने क्षेत्र में और उसमें लगना क्या है, उनके लोग हर जगह, हर पंचायत, हर वार्ड, हर गली गली में लोग हैं, हर समुदाय के लोग उनसे जुड़े हुए हैं और वो पहचान बनाने की तो ज़रूरत है नहीं।
परवेज जी, एक सवाल ये है कि आप तो आ, कई वर्षों से राजनीति में हैं और हमें लग रहा है कि शहाबुद्दीन साहब जब जीवित थे उनके साथ भी आप काम कर चुके हैं। आपको शायद याद होगा कि लालू प्रसाद यादव जब भी चाहे वो गोपालगंज जाए या फिर Siwan आए, मोहम्मद शहाबुद्दीन से ज़रूर मिलेंगे, चाहे प्रतापपुर में मिले या फिर Siwan में मिले। तो आपको क्या लग रहा है, इस बार गोपालगंज आए थे और ससुराल भी जाते हैं, समय भी देते हैं, फिर अपने गांव भी जाते हैं, लेकिन शहाबुद्दीन साहब के परिवार से नहीं मिले। क्या मानते हैं आप कि क्यों नहीं मिले? शहाबुद्दीन साहब जीवित नहीं आए इसलिए नहीं मिले, या उस परिवार को बिल्कुल अब राजद दरकिनार कर रही है, लालू परिवार दरकिनार कर रहा है?
देखिए, मिलने जुलने का जो बात है ना, हमारे समझ से मैडम थी ही नहीं और लालू जी का अगले दिन से तारीख था, तारीख के, के लिए वो बहुत तेज़ी में थे और चले गए। हमको लग रहा है इसके बाद वो उनका दौरा जरूर होगा, दौरा होगा तो Siwan आएंगे। और इन लोगों के परिवार से दूरी बनी नहीं है, कुछ बातें हैं ऐसी जो कि दूरी बनी हुई है। हमको लगता है जी दूरी बहुत जल्द ख़त्म भी हो जाएगी और वार्तालाप की कमी है, कुछ दूरियां हैं नहीं, कुछ लोग हैं, कुछ नेता लोग हैं जी वार्तालाप को दूरी बना दिए हैं और कोई बात नहीं, अपने स्वार्थ के लिए, अपने फ़ायदे के लिए दूरी बनाए हुए हैं। लेकिन हमको लगता है जी दूरी बनेगी नहीं, दूरी बहुत जल्द ख़त्म हो जाएगी। आने वाले दिन में वरीय नेता में जो भी कुछ होगा वो लोग आपसी बातचीत करके हमको लग रहा है जी तालमेल हो जाएगा और एक साथ हो जाएंगे।
आखिर क्यों नहीं ये वार्तालाप हो रही है और कौन लोग हैं ये जो दूरियां बना रहे हैं?
अब देखिए, बड़े, बड़े लोगों की बड़ी बात है, उसमें हम लोग कुछ नहीं कह सकते हैं, लेकिन कुछ ना कुछ दूरियां हैं, गलती हुई है। पट
किससे गलती हुई है, कहाँ गलती हुई है? क्या हिना साहब की तरफ से गलती हुई है या राजद परिवार की तरफ से, लालू प्रसाद यादव के परिवार की तरफ से?
जैसे पटना से लोग बता रहे हैं जी लालू यादव का पुतला दहन किया गया, तो हमको लग रहा है जी लालू यादव, लालू जी का जो पुतला दहन हुआ उसमें हेना मैडम का कोई आदमी नहीं था। ये उपद्रवी लोग थे जिन्होंने लालू जी का पुतला दहन किया। शायद साहबुद्दीन साहब रहते तो ऐसा नौबत नहीं होता, कोई उंगली नहीं उठाता।
अच्छा ये बताइए एक चीज़ कि हिना साहब अगर आती हैं, राजद से आती हैं या फिर निर्दलीय, मान लीजिए राजद से ही अगर आ जाती हैं, क्या होगा? तीन बार तो चुनाव आपने देख चुका, तीन बार चुनाव वो हार गई, इस बार क्या होगा?
उस समय का माहौल वैसा नहीं था, इस समय माहौल बना हुआ है। मैडम आएगी, चुनाव जीतेगी।
कौन सा समीकरण चुनाव जीताएगा?
समीकरण क्या, हिना साहब के साथ में हर समुदाय के, हर जाति के लोग हैं अभी, और जुटे हुए हैं अभी, और उनका सहानुभूति वोट भी मिलेगा इस बार। साहब है नहीं, साहब दुनिया से चले गए, साहब राष्ट्रीय जनता दल के लिए अपने जान दे दिए, और राष्ट्रीय जनता दल जब तक जिंदा थे, राष्ट्रीय जनता दल लालू जी को अपना नेता मानते रहे, और हमको लग रहा है जी उनका परिवार भी लालू जी का ही, लालू जी को नेता मान रहा है अभी तक।
आप पुतला वाली बात बोले हैं तो आखिर ये पुतला कि, किसने जलवा दिया? और शायद हमें लग रहा है कि पुतला जलाना और और भी दूरियाँ बढ़ने लगी।
पुतला जलाने के लिए देखिए उपद्रवी लोग होता है, मैं मैडम कुछ किसी को नहीं बोली जी आप लोग पुतला दहन कीजिए, कुछ नहीं बोली। मैडम खाली यही बोली जी हम अभी राजनीति से साइलेंट हैं, हम अभी किसी दल का दल के लिए काम नहीं करेंगे, अपने परिवार के लिए अभी हम देख रेख के लिए अभी राजनीति में साइलेंट रहेंगे, अभी किसी दल के लिए काम नहीं करेंगे। कहाँ पार्टी से त्याग पत्र दिए वो, और कहाँ वहाँ से लोग निकाला है, निकाला होता तो कोई लेटर होता,
लेकिन संसदीय बोर्ड की टीम में ये थी, वहाँ से तो हटा दिया गया था।
तो हटा दिया गया। अब अब उसमें हम नहीं कुछ कह सकते हैं, लेकिन
अच्छा आप लोग जाते आते हैं, बातचीत होती होगी, आ, मैडम का क्या आ, कुछ मंतव्य है? क्या वो आरजेडी में बनी रहनी चाहती हैं या फिर क्या वाकई चिराग पासवान के साथ जाना चाहती हैं?
न चिराग पासवान देखिए जब से साहब का इंतकाल हुआ है हर नेता आया और सहानुभूति देकर चला गया, और मैडम का स्वास्थ्य सही नहीं रह रहा था, इसीलिए कहीं आना जाना नहीं हो रहा था, लोग आते और चले जाते थे, और लोग इस पर पूरा मीडिया में भी उछाल दिए जी मैडम चिराग यहाँ जा रही है, वहाँ जा रही है, वहाँ जा रही है। अभी हमको लग रहा है जी उनका उनके घर में स्वास्थ्य सही नहीं चल रहा है, इसीलिए वो स्वास्थ्य के प्रति अपने परिवार के प्रति लगी हुई है। एक से दो हफ्ते में वो क्लियर हो जाएगा, मैडम क्या करेगी, जैसे ही घोषणा होगा हम उसके पीछे लग जाएंगे।
क्या निर्दलीय भी चुनाव लड़ सकती हैं?
हाँ, हो सकता है, हो सकता है अगर वार्तालाप नहीं हुआ तो निर्दलीय चुनाव लड़ेगी मैडम।
और आरजेडी से अगर बात नहीं बनी तो फिर क्या होगा? चिराग का भी दामन थाम सकती है।
आरजेडी से बात, आरजेडी किसी घर का पार्टी थोड़े है, आरजेडी के संस्थापक रहे थे साहब और उनके परिवार के भी लोग रहे हैं, साहब आरजेडी के लिए जान दे दिए, तो हम कैसे कहें घर में रह कर लड़ाई नहीं होता है, घर में रह कर लड़ाई किया जाता है और घर में रह कर लड़ाई करके हिस्सा लिया जाता है, हिस्सेदारी लिया जाता है।
कैसे उनको घर की खुद थोड़ी पार्टी है, उसका संविधान बना हुआ है, सब कोई मिलकर आरजेडी को बनाए। कैसे एक एक परिवार के लिए तो है नहीं आरजेडी।
परवेज जी, अगर लालू परिवार हिना साहब को दरकिनार कर रहा है तो आने वाले 2024 के चुनाव में कितना असर पड़ेगा और क्या हो सकता है बिहार में?
अगर दरकिनार कर देगा तो हमको लग रहा है जी हर सीट पर असर हो जाएगा, हर सीट पर असर हो जाएगा और राष्ट्रीय जनता दल हर सीट पर लूज करने का काम हो हो सकता है। जी शहाबुद्दीन साहब के जो चाहने वाले लोग हैं हर सीट पर अपना अपना वोट नहीं करेंगे,
मतलब कि आज भी वही पैठ है जो मोहम्मद शहाबुद्दीन साहब जीवित थे उस समय भी थी।
वही है। हमको लग रहा है अभी एक टर्म क्या, अभी दो टर्म और मैडम चुनाव लड़ेगी तो उनके साथ दो टर्म भी लोग रहेगा, अपने तन मन धन हर चीज़ के लिए तैयार रहेगा, उनके साथ रहेगा भी।
मतलब कि चुनाव हर हाल में मैडम को लड़ना है, यह तय है।
हाँ, अब मैडम को तय करना है, हम लोग कह रहे हैं मैडम लड़ेगी तो उसके साथ हम लोग हैं। अब मैडम को तय करना है, मैडम क्या करती है, मैडम जहाँ रहेगी हम लोग उनके साथ रहेंगे।
तो क्या निर्दलीय सही रहेगा? अगर आप बता रहे हैं कि अगर कहीं से कुछ नहीं हुआ तो फिर निर्दलीय निर्दलीय सही रहेगा।
निर्दलीय देखिए पार्टी पार्टी होता है, पार्टी से लड़ने में फ़ायदा रहेगा, निर्दलीय लड़े लड़ने पर ज़्यादा थोड़ा उसमें हम लोग को मेहनत करना पड़ेगा, मेहनत ज़्यादा करना पड़ेगा, लेकिन हम लोग निर्दलीय भी लड़कर चुनाव जीतने का काम करेंगे हम लोग।
तो कभी आप लोग या जो हिना साहब हैं, इन लोगों ने कभी लालू जी से मिलने का प्रयास नहीं किया, अपनी बातों को रखने का प्रयास नहीं किया?
बात हमको लग रहा है जी ऊपरी स्तर पर चल रही है, वही तो बताया आपसे, एक दो हफ्ता में ही क्लियर हो जाएगा। आ, जैसे बॉम्बे या कहाँ बंगलोर कहाँ मीटिंग चल रहा है इंडिया का, वहाँ मीटिंग खत्म होगा, उसके बाद एक से दो हफ्ते में सब क्लियर हो जाएगा,
मतलब कि जो अंदरूनी जो खटपट चल रही है सब समाप्त हो जाएगी।
हाँ समाप्त हो जाएगी सब।
उम्मीद है आप लोगों की, मतलब कि
जी हम लोग को उम्मीद है, जो पुराने वर्कर हैं उम्मीद है जो हम लोग पुराने घर में रहकर लड़ाई झगड़ा करके उसमें हक हिस्सा लेकर आ, हम लोग चुनाव लड़े।
मतलब कि हिना साहब भी चाहती हैं कि आरजेडी में ही हम बने रहें, अपने पुराने घर में ही बने रहें।
देखिए इस मुद्दे पर अभी हम लोग बात नहीं किए हैं मैडम से, लेकिन अब मैडम एक दो रोज में हम लोग भी जाकर वहाँ मंथन करेंगे, बात करेंगे, मैडम का क्या राय है, उसके बाद हम लोग अपना राय देंगे।
आप लोग क्या चाहते हैं, जो उनके समर्थक हैं ये क्या चाहते हैं कि पुराने जो दल है आरजेडी उसमें रहें या फिर चिराग पासवान के साथ चली जाए या निर्दलीय चुनाव लड़ें?
हमारा मानना है जी चिराग पासवान के साथ जाने में कोई फ़ायदा नहीं है। मुस्लिम समाज माने हमको लग रहा है जी नहीं जाने का काम करेगा, चाहेगा जी या तो निर्दलीय लड़िए ठीक रहेगा, निर्दलीय लड़ने में ही बेहतर रहेगा, लेकिन चिराग पासवान के साथ जाने में फ़ायदा नहीं रहेगा।
और अगर बाई the way मान लीजिए कि अवध बिहारी चौधरी को यहाँ से चुनाव लड़ा दिया गया, उस समय की क्या स्थिति रहेगी? क्या हिना साहब उनके सामने खड़ी रहेंगी, चुनाव लड़ेंगी?
जब ऐसा बात हो जाएगा, टिकट जो लेकर आएगा लड़ेगा भाई, उसमें कोई थोड़े रोकेगा।
अगर मैडम टिकट लेकर आएगी तो मैडम लड़ेगी। हमारे हम लोग गार्जियन मान लीजिए अवध बिहारी चौधरी जी हैं, अगर वो टिकट लेकर आते हैं तो वो लड़ें।
आप, आप लोग उस समय क्या उनके साथ रहेंगे अवध बिहारी चौधरी के साथ या फिर हिना साहब के साथ रहेंगे?
हमको नहीं लग रहा है जी माननीय अवध बिहारी चौधरी जी टिकट लेकर आएंगे। अगर ऐसा होगा तो वो गार्जियन है सबका, वो खुद हिना मैडम को चुनाव लड़वाएंगे, लड़वाने का काम करेंगे और चुनाव जितवाने का भी काम करेंगे।
जितवाने
जी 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 काम करेंगे।
मतलब कि ये सब जो आप बोल रहे हैं कि बैठक होगी, बेंगलुरु में बैठक है, इंडिया की बैठक है और उसका सब कुछ ठीक ठाक हो जाएगा एक दो सप्ताह।
जी एक दो सप्ताह में सब ठीक हो जाएगा।
क्योंकि समय अब है नहीं, समय नहीं है और समर्थक भी जो है हिना साहब के वो भी चाहते हैं कि जल्द घोषणा करें कि करना क्या है।
और करना क्या है, मान लीजिए उन्नीस चौदह के ब्लॉक में हम लोग का विधान लोकसभा पड़ता है, चौदह उन्नीस उन्नीस ब्लॉक होता है जिला में, लेकिन चौदह ही ब्लॉक का हम लोग का जिला का लोकसभा के क्षेत्र आता है, तो चौदह ब्लॉक में हम लोग अपना काम शुरू कर देंगे।
अच्छा परवेज जी, आपको नहीं लग रहा है, आप लोग तो 10-15 साल से राजनीति कर रहे हैं, आपको ऐसा नहीं लग रहा है कि हिना साहब के पास कुछ ऐसे लोग हैं जो लालू परिवार और इनमें दोनों में दूरियां ही बढ़ाना चाहते हैं, बयानबाजी हो या फिर पुतला दहन हो, कई तरह की चीज़ें हैं, तो आपको इस पर क्या लग रहा है कि ऐसा क्या होना चाहिए?
जी जी ये बात आप सही बोले, इसमें दूरियां बना, बना बढ़ाने वाले कुछ लोग हैं, लेकिन अभी हटे हुए हैं, पहले थे लेकिन हटे हुए हैं, यही लोग दूरी बनाए हैं।
जी।
मीडिया में आकर उल्टा पुल्टा बोल देते हैं, मैडम के साथ भी रहते हैं और उल्टा पुल्टा काम भी कर देते हैं, मैडम का शिकायत हो जाए, लेकिन मैडम के चाहने वाले, साहब के चाहने वाले ये होने नहीं देंगे।
जी। समझने वाले समझते हैं कि हिना साहब के द्वारा ही करवाया जा रहा है,
तो वही तो कह रहे हैं, हम लोग चाहते हैं जो पुराने लोग हैं जैसा नहीं होने देंगे हम लोग, जो दूरियां बनी हुई है दूरियां को हम लोग कम करें। जी जी जी
और आपको उम्मीद है कि ये हो जाएगा।
जी जी उम्मीद है, अब पक्का उम्मीद है, एक हफ्ता में आप देख लीजिएगा एकदम दूरियां खत्म हो जाएगी।
चलिए, परवेज जी हैं, राजद के पूर्व प्रखंड के अध्यक्ष हैं, आज जिला में भी हैं, इनसे बातचीत हुई है। इनका कहना है कि दूरियां बहुत जल्द समाप्त हो जाएगी और हिना साहब जो है वो चुनाव लड़ेंगी। लेकिन आने वाले समय में अब देखना होगा कि पार्टी प्रदेश में रहने वाली जो पार्टी है, पार्टी के जो बड़े आला कमान है, जो नेता हैं, वो क्या कुछ निर्णय इनके नामों पर लेते हैं। तो खैर आने वाला समय ही बताएगा। हमारे सहयोगी रिशु के साथ चंदन कुमार, ATN LIVE, Siwan.